इस वीडियो के अंदर Geography के सभी के सभी Source based question आंसर यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। This video is very important for 2023 board exam. यहाँ पर आपके एग्जाम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट Source based question है वो यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। टॉप 10 क्वेश्चन यहाँ पर मैंने इंक्लूड करे हैं, तो काम की वीडियो है। यहाँ पर हमें Source based question देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जो भी आपका Passage आएगा उसको मैं एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। बाकी यहाँ पर आपको जो कंप्लीट Playlist है उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, वहाँ पर Geography की सभी की सभी काम की वीडियोस इंक्लूड हैं, देख लेना सभी वीडियोस को। चलिए इसको हम स्टडी करते हैं, यहाँ पर हम समझेंगे। तो अगर हम देखें अपने Geography के एग्जाम में हमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हुए देखने को मिलेंगे, तो दो प्रकार के Source based question आएंगे। पहले में केस स्टडी दी जाएगी आपकी बुक से और वहाँ से क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे। ये 3 मार्क का आएगा। इसमें देखो जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे 3 मार्क के वो एमसीक्यूज होंगे, आपको वहाँ पर टिक मार्क करना होगा। लेकिन आपका दूसरा प्रकार का क्वेश्चन आएगा, वहाँ पर Passage गिवन होगा, कोई भी बॉक्स यहाँ पर गिवन होगा आपकी बुक से, वहाँ पर आपसे 3 मार्क का क्वेश्चन पूछा जाएगा, 3 क्वेश्चन आएंगे, लेकिन आपको उनके आंसर डिस्क्रिप्टिव लिखने होंगे, यानी एमसीक्यूज वहाँ पर नहीं होंगे। तो मैंने इस Source based question को यहाँ पर दो Parts में डिवाइड किया है। इस वाली पर्टिकुलर वीडियो के अंदर यहाँ पर हम देखेंगे सभी के सभी केस स्टडीज़ को डिस्कस करेंगे, उसके क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं इसके ऊपर भी वीडियो लेकर आ जाऊंगा जहाँ पर हम Passage डिस्कस कर लेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर। सो यहाँ पर टॉप 10 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, जहाँ से हमें देखने को मिल जाएंगे एमसीक्यूज बनेंगे, कौन सा यहाँ पर हमारा Passage कह लो या फिर यहाँ पर आप केस स्टडी कह सकते हो। तो इसको हम स्टडी करते हैं। आपको क्या करना है, आप खुद से भी अटैम्प्ट कर सकते हो, वीडियो को अच्छे से आपको यूज़ करना है। चलिए तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहले क्या करेंगे हम, देखो पहले आप क्या करना, आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएंगे ना, पहले यहाँ पर आप एमसीक्यूज़ को पढ़ लेना, मतलब ये जो क्वेश्चन होंगे, उसके बाद आप सोर्स को पढ़ोगे तो आपको एक आसानी रहेगी, आपको पता लग जाएगा कि मुझे सोर्स पे किस चीज़ पे फोकस करना है, ठीक है, आपको आसानी से आंसर मिल जाएंगे। तो पहले यहाँ पर हमारी स्ट्रैटेजी होगी एग्जाम के अंदर कि आपको जो भी क्वेश्चन आएंगे उनको पहले यहाँ पर पढ़ लेना, उसके बाद आपको सोर्स को रीड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो यहाँ पर है, जो यहाँ पर रैलेगन सिद्धि यहाँ पर वॉज फेसिंग विच प्रॉब्लम, तो ये कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। यहाँ पर दे रखा है pollution and degradation, poverty and illegal liquor trade, water deficiency, dowry system. दूसरा किसके बारे में यहाँ पर आपको बताना है, कौन से मेजर ने यहाँ पर ये जो विलेज है उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया, रेन वाटर हार्वेस्टिंग ने, अफॉरेस्टेशन ने, वाटर शेड डेवलपमेंट ने, न्याय पंचायत ने। तीसरा क्वेश्चन दे रखा है द यूथ ग्रुप तरुण मंडल जो है वो एक तरीके से यहाँ पर वर्क कर रहा था, किन चीज़ों पे बैन करा उसने, मतलब काम कर रहा था किन चीज़ों को बैन करने के लिए, यहाँ पर बताना है। देखो एग्जाम में आपको क्वेश्चन इजी देखने को मिलेंगे, तीनों की तीनों जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे उनका आंसर आपको आराम से मिल जाएगा अपने Passage में से। नहीं भी समझ में आता है तो एक बार ध्यान से रीड कर लेना। बाकी यहाँ पर मैं सभी के सभी सोर्सेज को आपको सिंपल वर्ड्स में एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये आपको आपके आंसर लिखने में भी हेल्प करेंगे, जो भी क्वेश्चन आंसर आएंगे, एज वेल एज यहाँ पर इस प्रकार का जो क्वेश्चन आएगा वहाँ पर भी आपको मदद करेंगे। और क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा नहीं कि एज इट इज़ इसमें से उठ के आ जाएं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा बहुत भी घुमा के आएगा ना क्वेश्चन, इसमें से आपको डेफिनेटली आंसर मिल जाएगा। घबराना नहीं है, ध्यान लगाकर एक बार रीड कर लेना, ठीक है। तो इसको हम पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखो जो रालेगन सिद्धि एक स्मॉल विलेज है, कहाँ पर है ये? ये अहमदनगर महाराष्ट्र के अंदर। ये एक तरीके से हमें देखने को मिलता है, ये एग्जाम्पल बनता है watershed development throughout the country. 1975 के अंदर इस विलेज में क्या होता है, पॉवर्टी बहुत ज़्यादा थी, यहाँ पर शराब का जो है वो ट्रेड हो रहा था और जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो यहाँ पर होती है। जब यहाँ पर एक आर्मी पर्सनल वहाँ पर रुक जाते हैं उस विलेज में और वो यहाँ पर एक टास्क लेते हैं, टास्क स्टार्ट करते हैं, took up the task of watershed development, ठीक है। वो कन्विंस करते हैं सभी विलेजर्स को कि आपको क्या करना है, फैमिली प्लानिंग करनी है, ठीक है। और यहाँ पर वॉलंटरी लेबर जो है वो आपको करना है। आपको यहाँ पर क्या किया जाता है, प्रिवेंट किया जाता है ओपन ग्रेजिंग, ट्रीज़ को यहाँ पर झड़ने से, यहाँ पर एक तरीके से कटने से रोका जाता है। लिक्योर की यहाँ पर प्रोहिबिशन होती है। वॉलंटरी लेबर वॉज नेसेसरी, यहाँ पर जो वॉलंटरी लेबर थी उसकी बहुत इंपॉर्टेंस थी, वो जरूर वो एक तरीके से नेसेसरी इसलिए थी ताकि यहाँ पर जो वो क्या कर सके, एक मिनिमम डिपेंडेंस इंश्योर कर सके गवर्नमेंट के ऊपर, किसके लिए, फाइनेंशियल एड्स के लिए। और उसके बाद यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है इसके अंदर कि यहाँ पर वो लोग जो कि विलेज के बाहर भी रहते थे वो भी अपने साल के अंदर पूरी एक मंथ की सैलरी दिया करते थे इस काम के लिए, ठीक है। यानी कि सोशलाइज कॉस्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, लोग ही पैसा दे रहे थे इस काम के लिए। और यहाँ पर परकोलेशन टैंक की कंस्ट्रक्शन भी की जाती है। 1975 में यहाँ पर एक तरीके से ये जो टैंक है वो वाटर होल्ड नहीं कर पा रहा था, ये लीक हो जाता है इसका एम्बैंकमेंट, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही थी। बाद में इसको रिपेयर कराया गया एम्बैंकमेंट को। और यहाँ पर हमें पहली बार देखने को मिलता है कि समर सीजन में पानी यहाँ पर उस एरिया में उस समय पानी काफ़ी ज़्यादा था, स्वेल्ट था, मतलब पानी का लेवल बहुत इंक्रीज था पहली बार, वरना वहाँ पर पानी की कमी होती थी, ठीक है। और यहाँ पर एक तरीके से क्या होता है, एक यहाँ पर यूथ का जो ग्रुप है वो तरुण मंडल बनाया जाता है, जहाँ पर ये काम कर रहे थे कि डोवरी सिस्टम को बैन करो, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, अनटचेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो लिक्योर है उस पर प्रोहिबिशन यहाँ पर कराया गया, ओपन ग्रेजिंग यहाँ पर ख़त्म करके stall grazing start, stall feeding start कराई गई। यहाँ पर क्या था, वाटर इंटेंसिव जो क्रॉप है जैसे कि शुगर केन, उसको बैन कर दिया गया। उसके बदले यहाँ पर कुछ क्रॉप्स हैं, pulses, oil seed, certain cash crops को यहाँ पर उगाया गया, जिनमें वाटर की रिक्वायरमेंट बहुत कम लगती है। और यहाँ पर जो भी इलेक्शंस हो रहे थे लोकल बॉडीज़ में, वो इलेक्शन होने स्टार्ट हो गए कंसेंसस, कंसेंसस के बेसिस पे। और यहाँ पर न्याय पंचायत आई, ठीक है। और यहाँ पर 22 लाख जो स्कूल, एक तरीके से 22 लाख रुपए खर्च करे गए स्कूल बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कराने के लिए, ठीक है। और जो मनी थी वो एक तरीके से यहाँ पर बोरो करी जा रही थी, और बाद में यहाँ पर जो मनी बोरो हो रही है उसको वो बैक में दे भी दिया करते थे, यानी कि वो लोग सेल्फ रिलायंट बनते जा रहे थे उस विलेज के, ठीक है। जो यहाँ पर रैलेगन, रैलेगान, ठीक है, रैलेगन सिद्धि जो विलेज है उसके। और यहाँ पर एक नया सिस्टम आता है कि जहाँ पर यहाँ पर जो लोग हैं वो sharing labour grew out of this infusion of pride and voluntary spirit. लोग क्या कर रहे हैं, एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, रीड करना है एक बार। देखो जो भी मैंने यहाँ पर ब्लू कलर से लिख रखे हैं ना, ये हाईलाइट करे हुए हैं, इनको आपको क्या कर लेना है एक बार, ये एक, एक तरीके से ये क्वेश्चन है आपके लिए, या फिर आप कीवर्ड्स बोल सकते हो, ठीक है। अब हम अगर हम क्वेश्चन सॉल्व करें, आप भी पॉज मार के वीडियो को एक बार पॉज करके रीड यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो। देखो पहला क्वेश्चन है कि यहाँ पर कौन सी प्रॉब्लम फेस करी जा रही थी, तो poverty and illegal liquid trade की, लिक्विड ट्रेड की। सेकंड यहाँ पर है कौन सा मेजर है जिससे यहाँ पर जो विलेज है वो कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म हो गया, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, अफॉरेस्टेशन, वो था वाटर शेड डेवलपमेंट, हमने पढ़ा है इसके अंदर। और जो यूथ ग्रुप बनाया जाता है तरुण मंडल, वो काम कर रहा था किस चीज़ को, किस चीज़ को बैन, किस चीज़ की जो यहाँ पर है बैन करने को लेकर, ये भाई हमें किस चीज़ को बैन करना है, डॉवरी सिस्टम को, अनटचेबिलिटी को, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को। तो यहाँ पर दोनों आ जाते हैं ए बी बी बी, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा हमारा, ठीक है। इस प्र, इस प्रकार के आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आपको ऐसे यहाँ पर उसके बारे में बताना है, ठीक है। अच्छे से पहले आपको क्या करना है, पहला स्टेप आपका ये होगा, इसको क्वेश्चन को रीड कर लो, फिर अच्छे से एक बार इसको रीड कर लो, फिर दोबारा क्वेश्चन पे आओ और क्वेश्चन आंसर को यहाँ पर सॉल्व करो, एमसीक्यूज पर टिक लगाओ। सेकंड यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि जो मोस्ट ऑफ दी जो मूवमेंट होती है गुड्स की, सर्विसेज की, वो लैंड पे एक तरीके से लैंड के थ्रू ही टेक टेक्स प्लेस होती है, टेक प्लेस होती है। यहाँ पर ह्यूमन पहले खुद कैरियर थे, यानी कि ह्यूमन ह्यूमन एक तरीके से यूज़ करते थे, एक तरीके से सामान को पहुंचाने के लिए ह्यूमन का यूज़ किया जाता था। जैसे कि आपने देखा होगा जो पहले दुल्हन होती थी उसको पैलन, जो पैलन क्वीन होता है, पाल की डोली आपने देखा होगा, चार पर्सन उसको ऐसे उठा के ले जाते थे, ठीक है। उसके बाद एनिमल का यूज़ करे जाने लगा, एनिमल का यूज़ करना स्टार्ट किया लोगों ने, ठीक है, जैसे कि म्यूल्स, हॉर्सेस, कैमल्स लोड को कैरी करने के लिए। उसके बाद बाद में इन्वेंशन होता है व्हील का, ठीक है, जहाँ पर कार्ट्स, यहाँ पर जो बल्ला कार्ट्स हैं उनका वो यूज़ करते हैं। बाद में चल के यहाँ पर इन्वेंशन होता है स्टीम इंजन का, ठीक है। और यहाँ पर जो फर्स्ट पब्लिक रेलवे हमें देखने को मिलती है वो 1825 में रेलवे लाइन को ओपन किया जाता है स्टॉकटन और डार्लिंगटन के बीच में इन नदर्न इंग्लैंड। और यहाँ पर जो रेलवेज़ है वो एक इंपॉर्टेंट और फास्टर मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट बनती है नाइनटीन सेंचुरी में। और ये क्या होता है, यहाँ पर कई सारे commercial grain farming, mining, manufacturing के जो सेंटर्स है वो यूएसए में ओपन होते हैं। इन्वेंशन होता है इंटरनल कंबशन इंजन का, जिससे जो रोड ट्रांसपोर्ट है उसमें रेवोल्यूशन आ जाता है, जिससे यहाँ पर जो एक तरीके से जो रोड की क्वालिटी है, व्हीकल्स हैं जैसे कि मोटर कार्स, ट्रक्स एक तरीके से यूज़ होने स्टार्ट हो जाते हैं, रोड पे चलने स्टार्ट हो जाते हैं अच्छे लेवल पे, ठीक है। और बाकी अगर हम नई नई डेवलपमेंट देखें लैंड ट्रांसपोर्ट पे, जैसे कि पाइपलाइन हो रही है, पाइपलाइन की यहाँ पर जो पाइपलाइन है वो बहुत उसका कंस्ट्रक्शन होता जा रहा है, उसको बहुत यूज़ कर रहे हैं, रोप वेज को, केबल वेज को, लिक्विड को यूज़ करते हैं, जैसे कि लिक्विड हो गया, mineral oil, water, sludge, sewers, इनको ट्रांसपोर्ट किया जाता है पाइपलाइंस के द्वारा।
और जहाँ पर फ्राइट कैरियर्स हैं जैसे कि railways, ocean vessels, barges, boats, motor trucks, ये एक तरीके से हमें देखने को मिल जाते हैं। ये चीप भी होते हैं अगर हम देखें एज़ कंपेयर टू एनिमल या फिर ह्यूमन, ठीक है। ह्यूमन पॉटर एनिमल अगर हम देखें ये एक्सपेंसिव होते हैं। और ये जो लार्ज फ्राइटर्स होते हैं जैसे कि यहाँ पर फ्रीटर्स, जैसे कि यहाँ पर ये हो गए रेलवे, ओशन वेसल्स, ठीक है, बोट्स, ये चीपेस्ट देखने को मिलते हैं। तो बाकी अगर हम देखें आज भी इंडिया और चाइना के जो डेंसली पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर भी यूज़ किया जाता है ह्यूमन पॉटर्स है, कार्ट्स हैं, इन सभी को, मतलब कि कहीं पर कहीं कहीं जगह आज भी ह्यूमंस और यहाँ पर जो एनिमल्स हैं हम बोल सकते हैं या कार्ट आप बोल सकते हो, इनको यूज़ किया जाता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ठीक है। बाकी चीज़ें अब चेंज हो रही हैं, तो एक बार आप पॉज करके खुद से भी रीड कर लो, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ईजी लैंग्वेज है, हार्ड लैंग्वेज नहीं है। क्वेश्चन के ऊपर हम यहाँ पर देखते हैं तो क्वेश्चन हमें पहला देखने को मिलता है कि which were the earliest mode of land transportation, कौन सा था? एनिमल, पैलेनक्विन्स, बुलक, बलक कार्ट्स या फिर हॉर्स चैरियट्स। तो पहले यहाँ पर किन को यूज़ किया जाता था, तो इसका जो आंसर देखने को मिलेगा एनिमल्स, ठीक है। सेकंड यहाँ पर क्वेश्चन है which event can be considered as a revolution in transport. तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि कौन सी चीज़ हम रेवोल्यूशन बोल सकते हैं ट्रांसपोर्टेशन में, तो यहाँ पर इन्वेंशन किस चीज़ का होता है, तो सी इसका आंसर होगा इन्वेंशन ऑफ स्टीम इंजन्स। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है which among the following is easiest way for transporting petroleum from one place to another. तो अगर हमें पेट्रोलियम को ट्रांसपोर्ट करना है एक प्लेस से दूसरे प्लेस में तो किसके थ्रू हम ले जाएंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा पाइपलाइंस के थ्रू, ठीक है। पेट्रोलियम को अगर हमें ट्रांसपोर्ट करना है तो पाइपलाइंस। तो इस प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगर एक आध क्वेश्चन आपको इस पैसेज से भी नहीं मिलेगा ना, तो आपने जो चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग है, चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे भी आप उसका आंसर दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट देखने को मिलता है क्वेश्चन कि जो बैंटा है वो कहाँ पर रहती थी, वो रहती थी यहाँ पर जो वाइल्ड्स हैं of the Abujhmarh area of central India, उनके जो विलेज है वहाँ पर हमें देखने को मिलता है थ्री हट्स, और कोई भी बर्ड, स्ट्रे डॉग्स जो कि हमें आम विलेज में देखने को मिलती है वो वहाँ पर नहीं थे, ठीक है। और ये क्या करती थी, वियर करती थी यहाँ पर स्मॉल लॉइन, लॉइन क्लोथ, और यहाँ पर एक्स यहाँ पर का यूज़ करती थी, एक्स यहाँ पर आप बोल सकते कुल्हाड़ी, ठीक है। उसके बाद वो यहाँ पर क्या करती हैं, जो पेंटा है यानी फॉरेस्ट है उनकी सर्वे करती हैं। यहाँ पर क्या करती थी, इनकी ट्राइब शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या करती थी, जो कि प्रीमिटिव फॉर्म का एग्रीकल्चर है। बैंडा और उसकी फ्रेंड यहाँ पर क्या करते हैं, स्मॉल पैचेस ऑफ फॉरेस्ट को क्लियर करते हैं कल्टीवेशन के लिए। फिर वहाँ पर जो उसको जला देते हैं, जो ऐश यहाँ पर आती है उसको वो यूज़ करते हैं ताकि यहाँ पर सॉइल को फर्ट-, सॉइल को फर्टाइल बनाया जा सके। बैंडा यहाँ पर क्या एक तरीके से बहुत हैप्पी है क्योंकि यहाँ पर जो महुआ है, ट्रीज़ है, वो एक तरीके से ब्लूम हो रहे हैं, ठीक है। और वो अपने आप को बोलती है how lucky I am to be part, to be a part of this beautiful universe. He thinks as he looks up to see the mahua, ठीक है, mahua, palash, sal trees that have sheltered him since childhood. और यहाँ पर ये crossing the panda in a gliding motion, panda यहाँ पर क्या करती है, एक तरीके से वो स्टीम के पास, स्ट्रीम के यहाँ पर पास जाती है।
और वो क्या करती है, पाल्म फुल अपनी हथ यहाँ पर पाल्म से वाटर को ड्रिंक करती है और वो यहाँ पर क्या करती है, थैंक करना चाहती है लोई लूगी का, जिसने यहाँ पर क्या किया, जिसने अलाउ किया कि उसकी, उसको पानी पीने के लिए वहाँ पर अलाउ किया ताकि वो अपनी प्यास बुझा सके, ठीक है। उसके बाद वो क्या करती है, अपनी फ्रेंड के साथ जाती है, वो च्यू करती है, चबाती है सैक्यूलेंट लीव्स को, रूट्स को, ठीक है। और वो क्या करती है, कलेक्ट करती है यहाँ पर गजरा, कुचला, ठीक है, फॉरेस्ट में ये स्पेशल प्लांट्स होते हैं जो यहाँ पर पीपल यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें देखने को यहाँ पर मिलता है कि कई सारी यहाँ पर हब्स वगैरह हैं, ठीक है, जिनको वो यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर बार्टर के लिए, एज अ बाट, बार्टर सिस्टम उस टाइम पे चलता था, ठीक है, उसके लिए वो यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर ये जो ट्रैवल फेयर आने वाला है coming up next full moon, ठीक है। उसके बाद वो एक तरीके से उसे पता है कि जो उसने उनके बारे में, हब्स के बारे में, इन सभी चीज़ों के बारे में काफ़ी कुछ सुना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर दे रखा है जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि उसके बाद यहाँ पर कोई बाद में यहाँ पर कोई आउटसाइडर आने की आवाज़ आती है, ठीक है। यहाँ पर जो रसलिंग है लीव्स की वो होती है, यानी कि लीव्स की आवाज़ आती है जिससे लगता है भाई कोई आ रहा है यहाँ पर, तो वो क्या करते हैं बाद में वहाँ से चले जाते हैं। यानी कि एक तरीके से आपको कुछ यहाँ पर बता रखा है। देखो ये आपका जो चैप्टर है ना यहाँ पर geography, human geography, nature and scope, उससे यहाँ पर ये पैसेज है, मतलब ये केस स्टडी है। यहाँ पर बता रखा है कि लोग कितने ज़्यादा डिपेंडेंट हैं अपने एनवायरनमेंट के ऊपर। तो क्वेश्चन हमें देखने को मिल जाता है कि बैंडा प्रैक्टिस करती है किस टाइप का एग्रीकल्चर, तो सिंपल सा यहाँ पर जो आंसर देखने को मिलेगा वो कौन सा एग्रीकल्चर है, तो वो है यहाँ पर स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्टिवेशन, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है the state of the society in which passage can be describe by which of the following terms. तो उस समय की यहाँ पर मतलब ये पैसेज कौन सी सोसाइटी को दर्शा रहा है, ठीक है। न्यू डिटर्मिनिज्म, यहाँ पर यहाँ पर possibilism, areal differentiation, environmental determinism. तो वो टाइम जब यहाँ पर, अ, ह्यूमन बीइंग नेचर पे बहुत कंप्लीटली हर चीज़ के लिए डिपेंडेंट थे, भले वो शेल्टर हो, खाना पीना हो, ठीक है। सो एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म होगा। और बंदा क्यों यहाँ पर, बैंडा यहाँ पर क्यों बोलती है कि मैं बहुत लकी हूँ to be the part of this beautiful universe, क्योंकि यहाँ पर हमें देखने को मिलता है इसका आंसर सी होगा, क्योंकि बैंडा इसलिए हैप्पी है बिकॉज महुआ ट्रीज जो है वो ब्लूम कर रहे हैं, और महुआ, ठीक है, महुआ हमें देखने को मिलता है इसमें। और जो यहाँ पर पलास है, साल ट्रीज़ हैं, वो शेल्टर करते हैं उसको सिंस चाइल्डहुड, यानी शेल्टर प्रोवाइड करते हैं उसके बचपन से। तो यहाँ पर दो सी इसका आंसर होगा, उसकी वजह से, दोनों की वजह से यहाँ पर बैंडा इस लाइन को बोलती है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है कि जो भारमट, भारमोर जो ट्राइबल एरिया है उसमें भारमोर एंड होली तहसील्स हैं चंबा डिस्ट्रिक्ट के ऑफ हिमाचल प्रदेश, और ये एक नोटिफाइड ट्राइबल एरिया है सिंस 21 नवंबर 1975। भारमोर को इनहेबिट कर रखा है गद्दी ने, जो कि एक ट्राइबल कम्युनिटी है, जो यहाँ पर क्या करती है, डिस्टिंक्ट आइडेंटिटी है उसकी इन द हिमालयन रीजन। वो क्या करते हैं, ट्रांस ह्यूमंस प्रैक्टिस करते हैं, इसके बारे में मैंने आपको बता रखा है। और ये क्या करते हैं, यहाँ पर गद्दियाली जो डायलेक्ट है, ठीक है, वो यहाँ पर यूज़ करते हैं। और जो भा-, भारमोर ट्राइबल रीजन है, यहाँ का क्लाइमेट हर्ष है, कन-, हर्ष कंडीशंस हैं, लो रिसोर्स बेस है, एनवायरनमेंट फ्रेजाइल है, ठीक है।
ये फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं society and economy of the region. और अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस जो टोटल पॉपुलेशन है भारमोर सब डिवीजन की वो 39,000 यहाँ पर 113 है, दैट इज 21% पर स्क्वायर किलोमीटर। अगर हम पॉपुलेशन डेंसिटी निकालें, बहुत बैकवर्ड इकोनॉमिकली और सोशली बैकवर्ड एरिया है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। हिस्टोरिकली गद्दी यहाँ पर एक्सपीरियंस करते हैं geographical and political isolation, economic deprivation यहाँ पर करते हैं। इकोनॉमी लार्जली यहाँ पर एग्रीकल्चर पे, एलाइड एक्टिविटीज़ जैसे कि शिप, गोट रियरिंग पे डिपेंड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दे रखा है कि जो डेवलपमेंट का प्रोसेस इस रीजन का तब स्टार्ट होता है जब यहाँ पर 1917 में, जब यहाँ पर नाइनटीन सेवेंटीज़ में जब गद्दी को इंक्लूड किया जाता है शेड्यूल ट्राइब्स में अंडर फिफ्थ फाइव ईयर प्लान। और यहाँ पर यहाँ पर एक तरीके से इंट्रोड्यूस किया जाता है 1974 में, और यहाँ पर भारमोर को डेजिग्नेट कर दिया जाता है यहाँ पर five integrated tribal five integrated tribal development project projects I T D P Himachal Pradesh के अंदर। और जो जो मोस्ट सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है इस प्लान का वो देखने को मिलता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट होती है, schools, health care facilities, potable water, road communication, electricity, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करी जाती हैं, ठीक है। उसके साथ यहाँ पर हमें बता रखा है कि भाई जो यहाँ पर जो रिवर रावी है, होली और यहाँ पर खानी एरियाज़ में वहाँ पर ज़्यादा बेनिफिट मिलता है लोगों को इन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का, एक्टिविटीज़ का। और जो एरियाज़ जैसे कि यहाँ पर टुंडा, कुक्ती एरियाज़ है, यहाँ पर ज़्यादा बेनिफिट देखने को नहीं मिलता। और यहाँ पर देखने को मिलता है कि इंक्रीज होता है लिटरेसी रेट में, इंप्रूवमेंट सेक्स रेशियो में, डिक्लाइन होते हैं चाइल्ड मैरिज, फीमेल फीमेल का लिटरेसी जो रेट है वो काफ़ी बढ़ जाता है 1.88% 1971 में जो था उससे 65% जो कि 2011 में हो जाता है। और हमें देखने को मिलता है कि जेंडर इनइक्वालिटी थोड़ी सी कम होती है, ठीक है, ये भी डिक्लाइन होती हुई देखने को मिल जाती है। और बाकी इसमें ये सब बता रखा है कि जो यहाँ पर पल्सेस हैं, अदर कैश क्रॉप्स हैं, उनकी जो कल्टीवेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यानी कि डेवलपमेंट हो जाता है ओवरऑल इस रीजन का, ठीक है। यहाँ पर जो प्रोजेक्ट लाया जाता है I T D P, integrated tribal development project, उसकी वजह से। क्वेश्चन देखते हैं, गद्दी प्रैक्टिस करते हैं, which which of the following type of primary activity, तो कौन सा करते हैं वो ट्रांस ह्यूमंस परफॉर्म करते हैं। उसके बाद I T D P result करता है improvement in which of the following social indicators, तो किसमें चेंजेस आते हैं, यहाँ पर सेक्स रेशियो में और फीमेल के लिटरेसी रेट में चेंजेस आते हैं। और यहाँ पर आपको बताना है कौन सा इंपैक्ट है I T D P का, तो इंप्रूवमेंट होता है इंफ्रास्ट्रक्चर में, डिक्लाइन होती है child marriage, improvement in literacy rate, तो हमें सभी के सभी देखने को मिल जाएंगे। तो ऐसे आपको रीड करना है, आपको आंसर मिल जाएंगे और सिंपल क्वेश्चन आएंगे, आपको सभी के सभी आराम से आंसर इसमें मिल जाएंगे, ठीक है, तो घबराना नहीं है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट हमारी केस स्टडी है वो इंदिरा गांधी कैनाल के बारे में है। तो इंदिरा गांधी कैनाल जिसको पहले राजस्थान कैनाल कहा जाता था, इसके ऊपर भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और देखो ये क्वेश्चन यहाँ पर बिना पैसेज के भी एमसीक्यूज बन सकते हैं, जो आपके 14 मार्क के एमसीक्यूज आएंगे तो उनके लिए भी आपकी प्रैक्टिस हो रही है। इस आइडिया को दिया यहाँ पर कंवर सेन ने 1948 के अंदर, और ये जो कैनाल है प्रोजेक्ट है इसको लॉन्च किया गया 31 मार्च 1958 के अंदर, जो ये ओरिजिनेट करता है फ्रॉम दी हरिके बैराज पंजाब में, और ये पैरेलली रन करता है to the Pakistan border at an average distance of 40 kilometre Thar desert के अंदर ऑफ राजस्थान, ठीक है। बाकी इसकी जो टोटल लेंथ है वो 9060 किलोमीटर है, और इसका जो टोटल एरिया है वो 19.63 लाख हेक्टेयर है। इसमें दो चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, फ्लो सिस्टम, एक लिफ्ट सिस्टम। फ्लो सिस्टम में क्या होता है, आराम से फ्लो हो रहा है, लेकिन जहाँ पर हमें देखने को मिलता है थोड़ी ज़मीन ऊंची है तो वहाँ पर लिफ्ट का यूज़ करते हैं पानी को पहुँचाने के लिए, उसमें इलेक्ट्रिसिटी भी लगती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है दो स्टेज में ये सिस्टम जो है कैनाल सिस्टम कैरी किया जाता है। पहला स्टेज में यहाँ पर क्या होता है, पहले स्टेज में जो एरिया कवर होते हैं वो Ganganagar, Hanumangarh, northern part of Bikaner district, ये सभी कवर होते हैं। इसके अंदर एरिया आता है five point fifty three lakh hectare का। दूसरा यहाँ पर जो स्टेज है उसके अंदर एरियाज हैं बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, बाड़मेर, जोधपुर, नाग, नागा, ठीक है, नागौर, चूरू डिस्ट्रिक्ट आ जाते हैं। यहाँ पर इसका एरिया है 14.10 लाख हेक्टेयर, ठीक है। बाकी इसके अंदर जो 50 डिग्री जो है वो टेम्परेचर होता है उस पर्टिकुलर एरिया का। और यहाँ पर और भी चीज़ें दे रखी है, ये हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी जो इंपॉर्टेंट है वो यहाँ से हमें देखने को मिल जाता है कि इससे क्या होता है, इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है। ये ट्रांसफॉर्म कर देता है इकोलॉजी को, इकोनॉमी को, सोसाइटी को, ठीक है। ये positively as well as negatively impact करता है। हम दोनों इसके देखते हैं। देखो क्या होता है, इसमें अफॉरेस्टेशन हो रहा है, पेस्ट डेवलपमेंट यहाँ पर प्रोग्राम होते हैं सी ए डी के अंदर, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर ग्रीनरी बढ़ जाती है लैंड के ऊपर, और wind erosion, siltation of canal system, यानी कि विंड इरोजन कम होने लग जाता है। कैनल सिस्टम का सिल्टो सिल्टेशन यहाँ पर एक तरीके से दे रखा है, ठीक है, कि उस पर भी प्रभाव यहाँ पर पड़ता है। और जो इंटेंसिव इरिगेशन है, एक्सेसिव यूज़ है वाटर का, उसकी वजह से दो प्रॉब्लम भी आती हैं, यानी कि पॉजिटिव इंपैक्ट भी पड़ा है एज वेल एज नेगेटिव भी। नेगेटिव में क्या होता है, वाटर लॉगिंग, यानी कि जल भराव हो जाता है, सॉइल यहाँ पर सलाइन बन जाती है, खारी खारा बन जाता है सॉइल। और यहाँ पर इसकी वजह से और भी ट्रांसफॉर्म दे रखा है भाई, इसके पॉजिटिव दे रखे हैं यहाँ पर कैनॉल के, कि ट्रांसफॉर्मेशन होता है एग्रीकल्चरल इकोनॉमी में रीजन की। और यहाँ पर उसके साथ बता रखा है इसमें कि कल्टीवेटेड जो एरिया है, जो क्रॉपिंग है, उसकी इंटेंसिटी बढ़ जाती है, यानी कि अच्छे से यहाँ पर क्रॉपिंग हो रही थी। क्वेश्चन अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें, पहला क्वेश्चन है नेगेटिव इफेक्ट बताने आपको, तो दोनों यहाँ पर हमें देखने को मिल जाते हैं, डी इसका आंसर होगा। दूसरा क्वेश्चन है इंदिरा गांधी कैनाल ओरिजिनेट करती है कहाँ से, हरिके बैराज से करती है, डायरेक्ट हमने अभी पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर थ्री है पॉजिटिव इफेक्ट बताने आपको इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट के, तो इसमें क्या क्या आ रहा है, तो देखो इसमें क्या है, रिड्यूस करता है विंड इरोजन, ग्रीन यहाँ पर जो है ग्रीनिंग ऑफ लैंड होती है, इंक्रीज ऑफ कल्टीवेटेड एरिया। तो यहाँ पर ऑप्शन गलत दे रखा है, ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर ऑप्शन होगा, तो इसका आंसर डी होगा। पॉजिटिव इफेक्ट में सारे के सारे आ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा जो पैसेज है, या फिर आप Source based बोल सकते हो केस स्टडी, वो है जो विंटर्स हैं in the town of Trondheim. यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो फायर्स विंड्स हैं, हैवी स्नो है, डार्क होती है बहुत ज़्यादा। इसमें जो कार है वो ड्राइव करता है एट ए एम पे, ठीक है। उसके पास स्पेशल टायर्स हैं विंटर के लिए, और ये अपनी हेडलाइट को ऑन करके रखती हैं, और उसके साथ आर्टिफिशियली हीटेड हो रहा है इनका ऑफिस, ठीक है, 23 डिग्री सेल्सियस पे। यहाँ पर इनका जो ऑफिस बना हुआ है, यहाँ पर जो इनकी कैंपस ऑफ यूनिवर्सिटी है वो ह्यूज ग्लास डोम पे बनी हुई है, जिससे क्या होता है कि स्नो नहीं आती सर्दी में, और गर्मी में यहाँ पर, यहाँ पर जो सर्दी में स्नो नहीं आती, और अगर यहाँ पर अगर हमें सनशाइन चाहिए समर में तो वो देखने को मिल जाती है। टेम्परेचर कंट्रोल किया जा रहा है केयरफुली, और एडिक्वेट यहाँ पर लाइटनिंग देखने को मिल जाती है।
और यहाँ पर वेजिटेबल और प्लांट ऐसे हर्ष वेदर में ग्रो नहीं होते, लेकिन कारी क्या कर रहे हैं, इनके पास ऑर्चिड है और उससे वो ऑर्चिड से क्या कर रहे हैं, ट्रॉपिकल फ्रूट्स को एंजॉय कर रहे हैं, जैसे कि बनाना, कीवी, यानी सीजन ना होकर भी वो फ्रूट्स को एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पर वार्मर एरियाज रेगुलरली हैं, ठीक है। और वो एक क्लिक से क्या कर सकते हैं, अपने माउस के क्लिक से दूसरे जो लोग हैं दिल्ली में बैठे हुए, ठीक है, उनसे भी कनेक्ट हो, हो रहे हैं। मतलब she frequently takes a morning flight to London. यहाँ पर सुबह जो है लंदन भी चली जाती है फ्लाइट पे, बाद में आ भी जाती है इवनिंग में अपने फेवरेट जो टेलीविज़न है सीरियल को देखने के लिए। और 58 ईयर्स ओल्ड है ये, लेकिन तब भी काफ़ी यंग फिट देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। देन यहाँ पर 30 years old in other parts of the world, यानी कि देखो पहले वाले में हमने एक दो, दो तीन को छोड़ के हमने अभी क्या था ना, एक बैंडा वाला जो क्या था हमने, बैंडा वाले में हमने क्या पढ़ा था कि यहाँ पर क्या हो रहा है, ह्यूमनाइजेशन हो रहा है, मतलब नेचुरलाइजेशन हो रहा है ह्यूमंस का, ह्यूमन नेचर पे काफ़ी डिपेंडेंट है। लेकिन ये इसका उल्टा है। अब हमने क्या किया, ह्यूम यहाँ पर नेचर से पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट करना शुरू कर दिया है और यहाँ पर जो नेचर है वो ह्यूमनाइज हो रहा है, ठीक है। तो उसके बारे में बता रखा है। तो कारी के पास स्पेशल टायर्स हैं, ठीक है, इसके बारे में बता रखा है। तो ये कौन सी थ्योरी डिपिक्ट करती है, तो ये डिपिक्ट करती है पॉसिबिलिज्म, बिकॉज हम पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पर आपको बताना है कौन सा एग्जाम्पल है एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म का, यानी जब हम नेचर पे काफ़ी डिपेंडेंट थे, तो ये है A shifting cultivation. Question number 3 है कि यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा मिडल पाथ है इन दोनों के बीच में, जब हम नेचर पे काफ़ी डिपेंडेंट है और जब यहाँ पर हमने नेचर को ह्यूमनाइज कर दिया, तो इसको ये एक तरीके से किसने ये वाली थ्योरी दी है, तो ये थ्योरी दी है किसने, ग्रिफिथ टेलर ने, और इस थ्योरी का नाम क्या है, नियो डिटर्मिनिज्म। स्पेलिंग देखिए यहाँ से देख लो, नियो डिटर्मिनिज्म, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पढ़ लेना। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है हमारा जो सोर्स है वो क्या है, इसमें बता रखा है कि जो धार, धार, धारवी जो धारावी, ठीक है, जो एक क्या है एशिया का लार्जेस्ट स्लम है, तो बसेस हमें कम देखने को मिलती हैं, ऑटो रिक्शास यहाँ पर जा नहीं सकते, ठीक है। धार, धारावी एक पार्ट है सेंट्रल बॉम्बे का, जहाँ पर तो जो थ्री व्हीलर्स, थ्री व्हीलर्स है वो बैन है। ओनली यहाँ पर जो मेन रोड है वो एक तरीके से हमें देखने को मिल जाती है, वही पास होती है स्लम पे, ठीक है। और यहाँ पर बाकी बता रखा है किस तरीके से बाईसाइकिल भी पास नहीं हो पाती इस एरिया से। टेम्प्ररी जो बिल्डिंग्स हैं वो हैं 2 और 3 स्टोरीड हैं, ठीक है। और यहाँ पर high with rusty iron, iron stairways to the upper part, जहाँ पर सिंगल रूम देखने को मिलता है, यानी कि पूरी फैमिली एक ही रूम में रह रही होती है। मोर देन 12 और मोर यहाँ पर पीपल देखने को मिलते हैं एक ही रूम में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बता रखा है कि जो, अ, यहाँ पर कंडीशन है लोगों की वो बहुत ज़्यादा बेकार है, shadowless, tree, treeless sunlight, uncollected garbage, ठीक है, स्टैगनेंट पूल्स हैं, फाउल स्मेल, फाउल यहाँ पर वाटर है, जहाँ पर ओनली नॉन ह्यूमन क्रिएचर्स ही शाइनिंग कर रहे हैं, यानी कि हमें ह्यूमन तो ढंग से देखने को नहीं मिल रहे, ह्यूमन की कंडीशन बेकार है। यहाँ पर जो नॉन ह्यूमन क्रिएचर हैं, ब्लैक क्रोज, यहाँ पर लॉन्ग ग्रे रैट्स, ये हमें देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर जो मोस्ट ब्यूटीफुल वैल्यूएबल जो आर्टिकल्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाते हैं। इसमें कौन कौन से, from Dharavi come delicate ceramics, pottery, यहाँ पर exquisite embroidery, zari work, sophisticated leather goods, ठीक है, यहाँ पर ये देखने को मिल जाते हैं। और इनको कौन यूज़ करता है इन सब, इन सभी के सामान को, इनको यूज़ करते हैं यहाँ पर रिच पीपल, ठीक है। और ये इसमें बता रखा है बाकी कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर वेस्ट हमें ज़्यादा देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर शेड्यूल कास्ट और जो पुअर मुस्लिम्स थे वो यहाँ पर इनकी वजह से जो ये वेस्ट है वो बहुत ज़्यादा जमा हो रहा है, मतलब कि कंडीशन बहुत ज़्यादा बेकार है, ठीक है, वहाँ के लोगों की। तो अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करें आपको आराम से क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा जो मैंने हाईलाइट कर रखा है, that is very important to solve the question, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दे रखा है, which community first colonize Dharavi, यहाँ पर स्लम, तो किसने यहाँ पर पहले कॉलोनाइज किया इस एरिया को, वो है शेड्यूल ट्राइब्स एंड क्रिश्चियंस। और सॉरी यहाँ पर सी होगा इसका answer, schedule caste and Muslims यहाँ पर दे रखा है इसमें, ठीक है, poor Muslims and schedule caste. उसके बाद यहाँ पर slums develop in the cities due to which of the following, तो स्लम्स डेवलप होती है सिटी में किसकी वजह से, तो यहाँ पर जो अर्बनाइजेशन है, ठीक है, वो अनप्लान्ड मैनर में होती है, उसकी वजह से यहाँ पर स्लम्स डेवलप होते हैं। और यहाँ पर स्लम हमें मेनली किस एरिया में देखने को मिलते हैं, जो बड़ी बड़ी यहाँ पर मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं अर्बन एरिया की, ठीक है, वहाँ पर हमें देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर धारावी एक बहुत बड़ा एशिया का लार्जेस्ट स्लम एरिया है जहाँ की कंडीशन बहुत बेकार है लोगों की, उसके बारे में ये बता रखा है। मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया है, बाकी आप चाहो तो पॉज करके वीडियो को एक बार रीड कर लेना, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा दे रखा है, देखो दो यहाँ पर, यहाँ पर पैसेज को कंबाइन कर दिया क्वेश्चन बनाने के लिए, एक भी आपको पूछा जा सकता है। क्वाइनरी एक्टिविटीज़ वो सर्विसेज होती हैं जो कि फोकस करती हैं creation, rearrangement, interpretation of new and existing idea, data interpretation और use and evaluation of new technologies. यहाँ के जो लोग काम करते हैं यहाँ पर उनको हम गोल्ड कॉलर प्रोफेशनल प्रोफेशंस कहते हैं। यहाँ पर हाईली पेड स्किल्स होती हैं, मतलब कि यहाँ पर कौन कौन लोग आते हैं, government officials, business executives, research scientist, financial and legal consultants, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आउटसोर्सिंग हमें देखने को मिल जाता है। आउटसोर्सिंग के अंदर यहाँ पर क्या किया जाता है, इसके अंदर आता है कि हम वर्क को ट्रांसफ़र करते हैं ओवरसीज़ में, ठीक है, मतलब यहाँ पर जो आउटसाइड एजेंसी है, ठीक है, उसको हम यहाँ पर काम अपना दे देते हैं अपना काम करने के लिए। इससे एफिशिएंसी इंप्रूव होती है, कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, आपको पता होगा आउटसोर्सिंग के बारे में। उसके बाद यहाँ पर इसको एक तरीके से क्या यूज़ किया जाता है, अगर यहाँ पर हम कोई भी यहाँ पर काम बाहर की कंट्री को दे रहे हैं तो इसके लिए ऑफ शोरिंग जो टर्म है इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसमें कई सारी एक्टिविटीज़ को हम आउटसोर्स कर सकते हैं, जैसे कि information technology, human resource, customer support, call centre हो गया, मैन्युफैक्चरिंग और इंजीनियरिंग को भी। बाद में यहाँ पर जो और भी कंट्रीज़ हैं जैसे कि Asian, East European, African countries, इनको यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ के जो लोग हैं इनकी जो स्किल है वो अच्छी खासी होती है, अच्छी इंग्लिश की नॉलेज होती है, तो ये बड़ी बड़ी जो कंपनी है जैसे कि यूएसए, जापान की, क्या करती हैं, इन कंट्रीज़ को काम दे देती हैं, ठीक है, अपना। तो इस तरीके से चीज़ें चलती है जो कि ये प्रॉफिटेबल देखने को मिल जाता है। तो पहला यहाँ पर क्वेश्चन है क्वाइनरी एक्टिविटी इनमें से कौन सी है, तो इनमें से अगर हम देखें तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज हैं ये क्वाइनरी एक्टिविटी का एग्जाम्पल है। उसके बाद यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है आपको एक एडवांटेज बताना है आउटसोर्सिंग का, तो ये इंक्रीज करता है value of the service, reduce करता है ओवरहेड कॉस्ट, ईजी होता है कंज्यूमर के लिए, तो ये क्या करता है कॉस्ट को रिड्यूस कर देता है। यहाँ पर हमने पढ़ा भी है, ठीक है, यहाँ पर इसमें दे रखा होगा ये क्या करता है गिविंग वर्क, ठीक है, रिड्यूस कर देता है कॉस्ट को। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, जॉब्स इन्वॉल्व होती है क्वाइनरी एक्टिविटीज़ में, उनको क्या कहा जाता है, तो यहाँ पर दे रखा है गोल्ड कॉलर प्रोफेशनल्स, तो इनको गोल्ड कॉलर प्रोफेशनल्स कहा जाता है। यहाँ पर नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, यहाँ पर बताना है आपको जो झाबुआ डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, ये कहाँ पर लोकेटेड है, ये वेस्टर्न मोस्ट जो एग्रो क्लाइमेटिक जोन है मध्य प्रदेश का, यहाँ पर लोकेटेड है। यहाँ पर हाई कंसंट्रेशन है ट्राइबल पॉपुलेशन की, मोस्टली भील हमें देखने को मिल जाते हैं, पॉवर्टी काफ़ी ज़्यादा है और high rate of resource degradation है फॉरेस्ट का, लैंड का। यहाँ पर वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम को किया जाता है इंक्लूड, जिसका यहाँ पर पर्पस था कि प्रिवेंट करना लैंड डिग्रेडेशन, सॉइल की क्वालिटी को इम्प्रूव करना, जिसकी वजह से यहाँ पर चीज़ें चेंज होती हैं। और इसका यहाँ पर काम था कि लिंक करना है लैंड को, वाटर को, वेजिटेशन को, अटैम्प्ट करना है ताकि लोगों की जो लिवलीहुड है वो इंप्रूव हो through natural resource management and community participation, यानी कि सारे लोग पार्टिसिपेट करें। बाकी यहाँ पर बता रखा है बाद में इस प्रोग्राम को किसके थ्रू इंप्लीमेंट करा जाता है, ये आप थोड़ा देख लेना, ठीक है, इतना समझाने वाला इसमें है नहीं। उसके बाद यहाँ पर हर हाउस होल्ड प्लांट करता है, मेंटेन करता है one tree on common property. उसके बाद यहाँ पर ये प्लांट करते हैं फूड ग्रास को पेस्टल लैंड में, अडॉप्ट करते हैं सोशल फेंसिंग। यहाँ पर कोई भी ओपन ग्रेजिंग नहीं हो रही थी, यानी कि एक तरीके से वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करके इस एरिया को डेवलप किया गया, जो कि है Jhabua district of MP. Question है जो भिल्स हैं वो सफ़र करते हैं from which of the following issues, तो viral disease, poverty, floods, drought भी होगा इसका answer. Second, livelihood improvement has been done in the Jhabua district in with in with the help of which of the following programme, तो किस प्रोग्राम के थ्रू यहाँ पर किया जाता है कि जो लिवलीहुड इंप्रूवमेंट है वो किया जाता है झाबुआ डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, किस प्रोग्राम की वजह से, किस प्रोग्राम की मदद से यहाँ पर किया जाता है, तो ये था वाटरशेड मैनेजमेंट, ठीक है। क्वेश्चन बन सकता है कौन से प्रोग्राम को यहाँ पर एक तरीके से किस प्रोग्राम के थ्रू यहाँ पर चीज़ें अच्छी होने लग जाती हैं झाबुआ डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम को फंड कौन कर रहा था, तो यहाँ पर दोनों मिनिस्ट्री कर रही थी, यहाँ पर दे रखा है, ठीक है, funded by ministry of rural development, ठीक है, सॉरी यहाँ पर तो ये अलोन बाद में अलोन हो जाता है, लेकिन यहाँ पर दे रखा है आपका स्टार्टिंग में किस तरीके से दोनों मिनिस्ट्री है, यहाँ पर देख लो रूरल डेवलपमेंट एंड यहाँ पर एग्रीकल्चर की दोनों मिनिस्ट्री, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। तो ये थे हमारे सभी के सभी इंपॉर्टेंट Source based question. यहाँ पर एक क्वेश्चन रह गया, आप बोलोगे यहाँ पर नाइन क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा आंसर के साथ, कमेंट सेक्शन को चेक कर लेना या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को, पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगा, उस क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कर लेना। टोटल यहाँ पर हमने टेन क्वेश्चन डिस्कस करे हैं, प्लेलिस्ट का लिंक नीचे मिल जाएगा, उसको यहाँ पर सारी वीडियोज़ को देख लेना, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जहाँ पर हम और भी इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करेंगे। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। ये है इस वीडियो का अंत। Thanks for watching and as always God bless you all.